हेलो दोस्तों, मैं निर्मल कुमार आज आप लोगों के बीच बारहवीं क्लास का अध्याय-1 बातचीत शीर्षक निबंध लेकर आए हैं। ये दिगंत भाग-2 है। चाहे आप आर्ट्स लिए हो या फिर साइंस लिए हो, ये 100 का हिंदी अनिवार्य है। अगर आपको अगर अच्छा लगेगा तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि यह अध्याय जो हम लोग पढ़ने के लिए जा रहे हैं, आप ध्यान से सुने। उसके बाद आप प्रश्न में जाकर प्रश्न को आप देखिए, क्या आप प्रश्न का जवाब दे पाते हैं या नहीं। अगर आप प्रश्न के जवाब दे पाते हैं, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगता है तो आप ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, ताकि मैं अगला वीडियो भी बना सकूं। तो आज हम लोग अध्याय-1 बातचीत पढ़ने के लिए जा रहे हैं, जिनके निबंधकार बालकृष्ण भट्ट जी हैं। बालकृष्ण भट्ट जिनका जन्म जिनका जन्म 1844 में हुआ था और इनका मृत्यु तब हुआ था जब प्रथम विश्व युद्ध चल रहा था, अर्थात 1914 ईस्वी में इनका देहांत हुआ था। परंतु जीवन मरण तो ये सबका है ही, लेकिन जीवन काल में कुछ करके चले जाना, कुछ इतिहास रच के चले जाना, ये सबसे अलग बात है। तो बालकृष्ण भट्ट जिन्होंने बातचीत शीर्षक निबंध के माध्यम से उन्होंने हम लोगों को बताया कि बातचीत आखिर है क्या। तो बालकृष्ण भट्ट जिनका जन्म उत्तर प्रदेश में हुआ है, अगर आप किसी भी लेखक का जन्म अगर आप नहीं जानते हैं तो करीबन अंठानवे प्रतिशत आप, अगर आपको ऑप्शन अगर मिल रहा है उत्तर प्रदेश तो आप उत्तर प्रदेश मारिए, अंठानवे प्रतिशत आपका जो है सही होगा, दो प्रतिशत ही आपका सही नहीं होगा, क्योंकि बहुत अधिक लेखक का जन्म उत्तर प्रदेश ही है और वही हम लोगों को पढ़ने के लिए मिलता है। तो आइए हम लोग पढ़ने के लिए जा रहे हैं बातचीत, जिनके निबंधकार बालकृष्ण भट्ट जी हैं। बालकृष्ण भट्ट जी हैं बातचीत निबंध के लेखक इस पाठ के माध्यम से बालकृष्ण भट्ट जी बताते हैं कि अगर हम में वाक शक्ति नहीं होता तो क्या होता। बहुत ही सुंदर प्रश्न है, बहुत ही मार्मिक है और यह प्रश्न क्यों नहीं किया जाए। कह रहे हैं कि यदि हम में वाक शक्ति नहीं होता तो क्या होता। हम लोग कह सकते हैं कि यदि हम में वाक शक्ति नहीं होता तो हम गूंगे होते, या हम बहरे होते, या हम बेआवाज होते, या हम बेसुर होते। यानी अगर हम में आवाज नहीं होता, वाक शक्ति नहीं होता, तो हम अपने जीवन में बहुत सारे कार्य को नहीं कर पाते। जैसे आज हम देखते हैं कि अपने समाज में, गांव में, शहरों में, हर एक जगह हम देखते हैं कि जानवर रहा करते हैं और जानवर एक स्थान पर रहकर एक दूसरे से बातचीत नहीं कर पाते हैं। यानी अगर हम में वाक शक्ति अगर नहीं होता तो हम में और जानवर में ज़्यादा फर्क नहीं होता। इसलिए ये वाक शक्ति जो है ये सबसे बड़ा मनुष्य के लिए वरदान है, क्योंकि इसी वाक शक्ति के द्वारा हम अपनी बात को एक दूसरे के बीच आसानी से रख देते हैं, बातचीत कर लेते हैं, ताकि हम एक दूसरे के बारे में अच्छी तरह से हम लोग समझ जाते हैं। यदि वाक शक्ति अगर नहीं होता तो हम अपने दिल की बात दूसरों के बीच नहीं रख पाते। यही वाक शक्ति है जिसके द्वारा हम जान पाते हैं बातचीत के माध्यम से किस व्यक्ति का विचार अच्छा है, किस व्यक्ति का विचार बुरा है, किस व्यक्ति का विचार किस तरह का है। हम इस वाक शक्ति के माध्यम से ही जान पाते हैं। यदि अगर हमें किसी के साथ मित्रता करना है, बातचीत करना है, दोस्ती करना है, साथ रहना है, तो हम इसी बातचीत के माध्यम से हम जान पाते हैं। जैसा कि बालकृष्ण भट्ट जी बहुत ही सुंदर ये शीर्षक दिए हैं, बातचीत दिए हैं। आज के दौर में जितने भी लड़के का शादी या लड़कियों का शादी जब होते हैं तो इस क्रम में लड़के पक्ष लड़की के तरफ, लड़की के पक्ष लड़के के तरफ आते हैं और एक सामाजिक स्तर पर उनके घर पर जाकर बातचीत करते हैं, ताकि बातचीत के माध्यम से ये जान पाते हैं कि लड़के गूंगे हैं या बहरे हैं या बातचीत नहीं कर पाते हैं। इसी बातचीत के माध्यम से जान पाते हैं। यदि अगर वाक शक्ति नहीं होता तो हम लोग नहीं जान पाते कि कौन व्यक्ति किस प्रवृत्ति का है।
तो बातचीत व्यक्ति के जीवन का अहम एक अंग है। तो साफ हम कह सकते हैं कि यदि हम में अगर वाक शक्ति नहीं होता तो हम गूंगे, बहरे, बेआवाज होते, बेसुर होते, हम जानवर की तरह होते। जानवर से अलग हमें सिर्फ भाषा ही अलग कर रहा है, क्योंकि हम एक दूसरे के बीच अपने बातों को रख लेते हैं। जबकि बातचीत के संबंध में, बातचीत के संबंध में एक महान वैज्ञानिक बेन जॉनसन है, जिनका मानना है कि जब तक मनुष्य बोलता नहीं है तब तक उसका गुण दोष प्रकट नहीं होता है। बिल्कुल सही है। हम कैसे जान पाएंगे कि किस व्यक्ति का, कौन व्यक्ति किस विचार का है, किस स्वभाव का है? जब तक वो बोलेगा नहीं तब तक हम जान नहीं पाएंगे। और जबकि जबकि बेन जॉनसन के बाद एडिसन का कहना है कि असल बातचीत केवल दो ही व्यक्ति में होता है। बिल्कुल सही है, क्योंकि जब दो व्यक्ति आपस में जब बातचीत करता है तो वह अपने दिल के राज को खोलते हैं और दोनों आपस में बातचीत करते हैं। जब दो व्यक्ति अगर आपस में बातचीत अगर कर रहा हो तो वह कहीं ना कहीं अपने जीवन से संबंधित, अपने जीवन के अध्ययन से संबंधित वो बातचीत करते हैं और एक दूसरे के बीच वो रखते हैं। अर्थात बातचीत एक महत्वपूर्ण एक जरिया है जिसके द्वारा हम एक दूसरे को जान पाते हैं। जब दो व्यक्ति आपस में बातचीत करते हैं तो अपने दिल के बात रखते हैं, और जब तीसरे व्यक्ति वहां पर जब प्रवेश जब कर जाते हैं तो फिर बातचीत करने का तरीका बदल जाता है। जबकि चार से अधिक व्यक्ति, चार से अधिक व्यक्ति जब आपस में बातचीत करता है तो ऐसे बातों को राम रमौवल बातचीत कहा गया है। यानी कि वह जो है चुटुली बात होता है, हंसी का बात होता है, वह बातचीत जो है एक दूसरे से वो करते रहते हैं। अब हम लोग बातचीत करते हैं कि आर्ट ऑफ कन्वर्सेशन क्या है। बहुत ही सुंदर ये प्रश्न है, कई बार बारहवीं क्लास में पूछा भी गया है कि आर्ट ऑफ कन्वर्सेशन, अर्थात आर्ट ऑफ कन्वर्सेशन जो है यह एक यूरोप के लोगों का बातचीत करने का एक उत्तम तरीका है। तो यूरोप में लोगों के, लोगों को आपस में बातचीत करने के उत्तम तरी-, तरीकों को ही आर्ट ऑफ कन्वर्सेशन कहा गया है। ये आर्ट ऑफ कन्वर्सेशन के माध्यम से कभी हमदर्दी की बातें, कभी एक दूसरे के मनोभाव की बातें, इस तरह के बात किया जाता है। ये खास करके यूरोप के लोगों में देखा जाता है, जिसे, जिसे आर्ट ऑफ कन्वर्सेशन कहा जाता है। अब सवाल है कि मनुष्य जब तक बोलता नहीं है तब तक उसका गुण दोष प्रकट नहीं होता है। बिल्कुल सत्य है कि जब तक बोलेगा नहीं तब तक उसका गुण दोष प्रकट नहीं होगा, परंतु हमने ऐसा देखा है मनुष्य अपने जीवन में बहुत कुछ ऐसे कार्य हैं जिनको न बोलकर भी उस कार्य को कर देते हैं। बहुत सारे ऐसी चीज है, जैसे उदाहरण के लिए हम लोग बातचीत करते हैं, तथागत बुद्ध की बात करते हैं। तथागत बुद्ध जब 29 वर्ष की अवस्था में गृह त्याग किया तो वह गया गया पीपल वृक्ष के नीचे तपस्या किया और वहाँ पर जो है मौन धारण किए थे। ऐसे 29 वर्ष की अवस्था में जब उसने गृह त्याग किया था तो 6 वर्ष तक उसने तपस्या किया। इस दरमियान बहुत कम बोलते थे और तपस्या के दरमियान तो बोलते ही नहीं थे, फिर भी उसने न बोलकर भी उसने बहुत सारे ज्ञान को अर्जित कर लिया। यानी कि न बोलना भी एक बहुत बड़ा शक्ति है। प्राचीन काल में जितने भी ऋषि मुनि हुआ करते थे, महावीर भी हुए थे, जिन्होंने न बोलकर भी उसने बहुत ही ज्ञानों को, ज्ञान को अर्जित किया। तो दूसरे तरफ हम देखते हैं कि वाक शक्ति एक ऐसा चीज है, जब तक व्यक्ति बोलेगा नहीं तब तक उसका गुणदोष प्रकट नहीं हो सकता है। यानी जैसा कि हम लोग जान चुके हैं कि बातचीत एक, एक अच्छा तरीका है एक दूसरे को जानने का। जैसे हम आईना में अपने फिगर को देखने के बाद हूबहू फिगर को हम देख लेते हैं, तस्वीर को हम देख लेते हैं, ठीक उसी प्रकार जब हम किसी से बातचीत करते हैं तो उसका हूबहू तस्वीर हम बातचीत के माध्यम से भी हम देख सकते हैं और हम जान सकते हैं। अब थोड़ा सा हम लोग बातचीत करते हैं कि क्या ऐसा भी मनुष्य रहा होगा जो कभी किसी से बात ही नहीं किया होगा, और जब बात नहीं किया होगा तब वो किस तरह के भाषाओं को वो जानते होंगे। जैसे हम लोग बातचीत करते हैं रोब-, रॉबिन्सन क्रूसो के बारे में। रॉबिन्सन क्रूसो जो करीबन 16 वर्षों तक, 16 वर्षों तक उसे एक जंगल में रखा गया, मनुष्य से दूर रखा गया, ताकि उस पर, उस पर अध्ययन किया गया कि आखिर मनुष्य से दूर रखने के बाद आखिर वो किस भाषा को जान पाते हैं, क्या कर पाते हैं, नहीं कर पाते हैं। इस चीज़ के बारे में जानने के लिए उसने 16 वर्षों तक उसे जो है अपनों से जो है दूर रखा गया, जंगल में रखा गया, जहां जो है वह सोलह वर्षों तक वह कुत्ता, बिल्ली जैसे जानवरों के बीच रहा और सबसे पहले रॉबिन्सन सोलह वर्ष की अवस्था में एक फ्राइडे के मुख से बात सुनी बात सुनी और वह जो है, जो भी बातचीत करते थे, बोलते थे, वो जंगली भाषा में बोलते थे। अगर आपको यह वीडियो अगर अच्छा लगे तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं अगला वीडियो बना सकूं। फिर मैं अगला वीडियो में लेकर आऊँगा। इसमें मैं लेखक परिचय का चर्चा नहीं किया हूं। अगले वीडियो में मैं लेखक परिचय का स्पेशल में चर्चा करूंगा। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। अगर इसमें जो भी अगर त्रुटि अगर लगा हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें ताकि इससे भी अच्छा मैं बना सकूं। धन्यवाद।